हेलो प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? मैं doctor Manjeet from G triple S Kharagpurnia आप सबका इस कक्षा में स्वागत करती हूँ। और आज का हमारा टॉपिक है बहुपद, पॉलिनोमियल। और इस कक्षा में हम करेंगे कि चर के दिए गए मान पर बहुपद का मान कैसे ज्ञात किया जाता है, बहुपद का शून्य क्या होता है और बहुपद का शून्य कैसे ज्ञात करते हैं। चलिए एक एग्जाम्पल से देखते हैं हम। एक एक्सप्रेशन आपके सामने जो है बहुपद दिया हुआ है पांच एक्स की दो प्लस तीन एक्स माइनस सात। तो इसमें चर क्या है? एक्स। चर क्या है? एक्स। और जो अचर है या तो कांस्टेंट है वो क्या क्या है? पांच, तीन और सात। एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है? पांच। और एक्स का गुणांक क्या है? तीन। और पद क्या है इसमें? तीन पद है इसमें, पांच एक्स की दो, तीन एक्स और सात। चलिए एक एग्जांपल से हम देखते हैं, चेक करते हैं कि ये दिया हुआ जो एक्सप्रेशन है ये बहुपद है या नहीं है। चलिए एक और एग्जांपल से देखते हैं, वाई स्क्वायर प्लस वर्गमूल दो। अब संकेतित मान क्या होता है किसी बहुपद का? अगर उस बहुपद में जो वेरिएबल है उसको हम किसी स्पेशल वैल्यू से रिप्लेस कर दें तो वो हमारे पास क्या देता है, उस बहुपद का उस इंडिकेटेड वैल्यू पे वैल्यू देता है हमें। फॉर एग्जाम्पल कि ये हमारे पास एक बहुपद है पी एक्स दो एक्स की दो प्लस तीन एक्स माइनस दो, और इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करने कहाँ पे, at x equal to one पे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ऊपर वाला जो बहुपद है उसमें जहां जहां एक्स है उसको किससे बदल दें हम, वन से। जैसे यहाँ एक्स स्क्वायर था तो क्या लिख दिया हमने, वन का स्क्वायर। एक्स को किससे बदल दिया, वन से। इसको सोल्व आउट करने पे वैल्यू क्या आ गई, थ्री। तो इस बहुपद की वैल्यू क्या है, at x equal to one पे क्या है, थ्री। तो ये इस बहुपद का, दिए हुए बहुपद का संकेतित मान है, किस पे, at x equal to one पे। एक और एग्जाम्पल हम करते हैं। ये हमें बहुपद दिया हुआ है, इसकी वैल्यू हमें कहाँ कहाँ निकालनी है, at x equal to zero पे। तो x को किससे रिप्लेस कर दें, जीरो से। Five into zero minus four into zero का स्क्वायर प्लस थ्री। तो सोल्व आउट करने पे क्या मिला हमें, थ्री। तो इस बहुपद की value at x equal to zero पे क्या आ गई, थ्री। चलिए टू के लिए और कर लेते हैं। एट एक्स इक्वल टू कितने पे निकाला हमें, टू पे। तो five multiply two minus four multiply two raise to the power two plus three, five multiply two ten minus sixteen plus three. तो एट लास्ट क्या आ गया, माइनस थ्री। तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू कितनी आ गई at x equal to two पे, थ्री। माइनस वन पे आप करिए और आप सब मुझे आंसर बताइए। एक और हम देखते हैं कि ये जो बहुपद हमें दिया हुआ है उसकी वैल्यू किस पे निकालें हमें, at x equal to y equal to zero पे, क्योंकि इसमें वेरिएबल क्या है? Y। तो y को किससे रिप्लेस कर दे? ज़ीरो से। Y minus zero minus one, zero plus one, minus one into one क्या आ गया? Minus one. वन के लिए करोगे तो क्या करेंगे हम? सेम प्रोसेस रहेगा, y को किससे रिप्लेस कर दें? वन से। One minus one, one plus one, zero multiply two तो क्या आ गया? ज़ीरो। टू के लिए और कर लेते हैं चलिए, तो two minus one, two plus one, one into three, तो वैल्यू क्या आ गई? थ्री। तो हमने देखा कि एक बहुपद के हमने तीन वैल्यूज पे इंडिकेटेड वैल्यू निकाल ली है, ज़ीरो के लिए, वन के लिए और टू के लिए। नेक्स्ट हमारे पास बहुपद का शून्यक, चर का वह मान जिसके लिए बहुपद का मान किसके बराबर हो जाए या बहुपद की वैल्यू है, अभी हमने पीछे जैसे इंडिकेटेड वैल्यू निकाली थी, अगर वो वैल्यू ज़ीरो के बराबर आ जाती है तो वो वैल्यू क्या हो गई उस बहुपद का, क्या कहलाती है? शून्यक। फॉर एग्जाम्पल पीछे हमने एक एक्सप्रेशन था, हमारे पास एक बहुपद था y minus one y plus one, तो हमने देखा था कि अगर हम y को वन से रिप्लेस करते हैं तो one minus one, one plus one, तो zero into two that is zero. तो y इक्वल टू वन के लिए इस एक्सप्रेशन की वैल्यू है वो क्या आ गई? ज़ीरो। तो y इक्वल टू वन इस बहुपद का क्या है? एक शून्यक। चलिए एक एग्जाम्पल और करते हैं हम। ये हमें बहुपद दिया हुआ है और हमें ये बताना है कि x बराबर माइनस एक बटे तीन इसका शून्यक है या नहीं है। तो x को किससे बदले? माइनस एक बटे तीन से। तीन गुणा माइनस एक बटे तीन प्लस एक, तीन से तीन कट गया, माइनस एक प्लस एक, तो क्या आ गया? ज़ीरो। तो x बराबर माइनस एक बटे तीन इसका क्या है? शून्यक है। इस बहुपद का, दिए गए बहुपद का ये क्या है? शून्यक है। अगर ये ज़ीरो के बराबर नहीं आता तो ये शून्यक नहीं होता इसका। चलिए एक और एग्जाम्पल हम करते हैं। ये बहुपद हमें दिया हुआ है और हमें दो वैल्यूज बताने कि ये क्या दोनों इसके बहुपद के शून्यक है या नहीं है। सेम प्रोसेस रहेगा, हम s को किससे बदल लें? माइनस वन से। तो माइनस वन का square one, one minus one zero. इसी तरह हम वन के लिए चेक करेंगे तो वन की two minus one, one minus one. तो हमने क्या देखा, जब s को माइनस वन से रिप्लेस किया तो भी वैल्यू क्या आई? ज़ीरो, और s को वन से रिप्लेस किया तो भी वैल्यू क्या आई? ज़ीरो। तो ये दोनों ही इसके क्या है? शून्यक हैं। क्या है इसके शून्यक हैं? तो किसी बहुपद, देखिए घात कितनी थी यहाँ पे? दो। शून्यक भी क्या निकला है? दो। तो किसी बहुपद के अधिकतम शून्यक उसकी घात के बराबर होते हैं, उससे ज्यादा नहीं हो सकते। अभी तक हमने शून्यक चेक कर लिया कि वो शून्यक है या नहीं है। अब नेक्स्ट कि उसका शून्यक निकालते कैसे हैं, कि कैसे निकालते हैं। तो जनरल जो रूप होता है बहुपद का वो ये होता है लीनियर का ए एक्स प्लस बी। शून्य के लिए हम क्या करेंगे, जो एक्सप्रेशन हमारा बहुपद दिया हुआ है उसको हम क्या रखेंगे, जीरो के बराबर, और वहां से फिर हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी। जो x की वैल्यू आएगी वो उसका क्या होगा, जीरो हो गए, उसका शून्य होगा। जैसे ए एक्स बराबर माइनस बी, एक्स बराबर क्या आ गया, माइनस बी बटे ए। चलिए एक एग्जाम्पल करते हैं हम। जैसे दो एक्स प्लस पांच, इसका शून्य ज्ञात करना, तो क्या करना होता है हमें शून्य के लिए, बहुपद को सबसे पहले किसके बराबर रखें, जीरो के। तो हमने ये वैल्यू रख दी जो हमारा बहुपद दिया होता उसको जीरो के बराबर। तो दो एक्स बराबर क्या आ गया, माइनस पांच, एक्स बराबर क्या आ गया, माइनस पांच बटे दो। तो ये इसका क्या है, एक शून्य। हम अपने आंसर को वेरीफाई भी कर सकते हैं। पीछे हमने क्या पढ़ा था, अगर वो उसका शून्यक है तो बहुपद की वैल्यू क्या हो जानी चाहिए, जीरो। तो वापिस रख के देख लीजिए, माइनस पांच बटे दो, एक्स की जगह पे क्या रख दिया हमने, पांच माइनस पांच बटे दो प्लस पांच, दो से दो कैंसिल, माइनस पांच प्लस पांच, तो क्या आ गया, जीरो। आप ऐसे वेरीफाई कर सकते हो इसको। एक और एग्जाम्पल हम करते हैं आपको ताकि और क्लियर हो जाए बिल्कुल। ये पी वाई बराबर जीरो शून्य के लिए सबसे पहले क्या करना हमें, जो बहुपद है उसको जीरो के बराबर रखना है। तो three y minus two equal to zero, three y equal to two, तो वाई इक्वल टू क्या आ गया, दो बटे तीन। तो इस बहुपद का शून्य क्या आ गया, दो बटे तीन। तो हमने क्या क्या किया अब तक, बहुपद जब एक या अधिक पदों को प्लस या माइनस से जोड़ा जाता है तो हमें क्या मिलता है, एक बहुपद। किसी बहुपद का संकेतित मान ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, उस बहुपद में जो चर है उसको संकेतित वैल्यू से क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। थर्ड, चर का वह मान जिसके लिए बहुपद का मान क्या हो जाए, जीरो, वो क्या कहलाता है उस बहुपद का शून्यक। और कुछ और फैक्ट्स, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, बहुपद के शून्यों की अधिकतम संख्या क्या होती है, उसकी घात के बराबर। लेकिन ऐसा हो सकता है कि बहुपद की घात से कम शून्य का आ जाए। कब होगा, अगर जो शून्यक है वो इक्वल हो हमारे पास।
नेक्स्ट, जो नॉन जीरो है, नॉन जीरो पॉलिनोमियल, या हम कहें कि कांस्टेंट जो पॉलिनोमियल है उसका कोई भी शून्यक नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं लिखूं कि पी एक्स बराबर है पांच, तो x को आप चाहे किसी से भी इसमें रिप्लेस कर दीजिए, कभी जीरो होगा नहीं होगा। तो इस बहुपद का कोई भी शून्यक नहीं होता, मतलब नॉन जीरो कांस्टेंट जो पॉलिनोमियल है उसका कोई भी शून्यक नहीं होगा। और इसका अपोजिट जीरो पॉलिनोमियल की हर एक संख्या, हर एक रियल नंबर उसका क्या होता है, बहुपद का क्या होता है, शून्य। जैसे मैंने लिख दिया पी एक्स बराबर जीरो, तो ये तो x को चाहे आप वन से रिप्लेस कीजिए, पी वन भी क्या आएगा जीरो, पी टू भी क्या आएगा जीरो, पी थ्री भी क्या आएगा जीरो। तो जो जीरो पॉलिनोमियल है उसका हर एक नंबर क्या होता है, बहुपद का क्या होता है, शून्य।
आज की वीडियो में आपने जो भी सीखा उसके आधार पर इन तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न एक, प्रश्न दो, प्रश्न तीन। बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।